आप बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि जो महिलाएं हैं, पहले जो घर के प्रमुख होते थे वो डिसाइड करते थे कि भाई आप यहाँ जाएंगे, इसको बटन दबाएंगे, वो ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा।
हाँ। जी।
जो मैं मतलब मेरे लिए तो बहुत खुशी की बात है क्योंकि मतलब वुमेन वोटर जो है उसकी एक वैल्यू अब नजर आ रही है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कह रहे वुमेन डे बिल्कुल आ रही।
मैंने भी किया था वोट।
<laughs>
<laughs> अच्छा, तो ये आप ये कह रहे हैं महिलाओं का मत, अच्छा आप मुझे इसमें बताइए एक इंटरेस्टिंग फैक्टर, अगर हम कह रहे हैं कि यादव और मुस्लिम सपा को गए हैं तो क्या मुसलमान औरतों ने भाजपा के लिए बटन दबाया है?
नहीं, बिल्कुल नहीं दबाया।
नहीं दबाया।
महिलाओं का, यादव महिलाओं का और मुस्लिम महिलाओं का एक मुश्त वोट और पुरुषों का भी 80 परसेंट से ज़्यादा हमारे सर्वे के अंदर उनको गया है। हाँ, लेकिन एक फ़र्क है वहाँ पे, मुस्लिम वोट का जो कि सरप्राइजिंग है लेकिन हकीकत है, उसको हमने डबल नहीं ट्रिपल नहीं फोर्थ टाइम चेक किया कि 8 परसेंट वोट बीजेपी को मिलता दिख रहा है और 3 परसेंट बीएसपी को और करीब 3 परसेंट कांग्रेस को। ये बहुत बड़ी बात है।
मतलब डिवाइड हुआ है वोट।
नहीं, डिवाइड नहीं कहते इसको, 80 परसेंट उधर चला गया तो डिवाइड नहीं। ये आप ऐसे देखिए कि बीएसपी से ज्यादा बीजेपी को दिया मुसलमान महिलाओं ने, आप उसको वैसे देखिए, तो ये एक बड़ी चीज है।
ठीक है, मतलब कुछ लोगों ने ओके ओके हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। हम्म।
अब आ जाते हैं कि क्यों दिया इन्होंने वोट, क्यों दिया, सवाल आता है क्यों, तो इसके
हाँ, क्यों दिया, मतलब क्योंकि अच्छा देखिए, नहीं इसमें एक मैं जो क्वेश्चन मेरा था वो ये था कि अब आपने बोला कि टेक्नोलॉजी, बिल्कुल मैं ये मानती हूँ कि आज ये जो फोन है, ये फोन जो है ये एक वेपन की तरीके से हर कोई इस्तेमाल करता है।
सीख गए बिल्कुल,
देखिए आप यहाँ, मैं वीडियो ऑन कर दूं, मैं यहाँ से बोलने लग जाती हूँ, मैं अपने पीछे की चीजें दिखाती हूँ, हर कोई उस सेंस में अवेयर है, हर कोई यूट्यूब के ऊपर जाता है। अच्छा, लोगों को ये भी पता है छोटे छोटे शहरों में कि वीडियो बना के अपलोड कैसे करना है। तो क्या आपको लगता है ये जो हम डिफरेंस देख रहे हैं ये is because of technology?
because of 100 percent technology. देखिए आप डिसीजन मेकिंग क्या होती है, डिसीजन मेकिंग को आप देखिए कि आदमी एक निर्णय कैसे लेता है, इलेक्शन भी निर्णय लेता है आदमी वोट करने का कि मैं किसको करूं।
हम्म हम्म
तो डिसीजन मेकिंग के समय पे आपके सामने फैक्ट्स एंड फिगर्स होने चाहिए जिसके आधार पे आप निर्णय लेते हैं ये अच्छा है कि ये खराब है।
हम्म हम्म
तो टेक्नोलॉजी के जमाने में ये कम्युनिकेट हो रहा है कि क्या अच्छा है और क्या खराब है, क्या मिला क्या नहीं मिला, क्या आपने वादे किए थे क्या आप भूल गए, और कितने समय आप हमारे से संपर्क में रहे एज ए नेता।
हम्म।
तो जो महिलाएं भी हैं आज की डेट में वो भी इसका इस्तेमाल कर रही हैं, they are well aware, they are well informed. तो उसके चलते जो डिसीजन निर्णय लेने की जो क्षमता है वो ऑलमोस्ट इक्वल टू मैन आ चुकी है।